Hello and welcome friends, यहाँ पर एक viewer है हमारे, जो यह कहना चाहते हैं कि जब वो sell करें, ठीक है, जब वो sell करें, तो जो bill number है, वो automatically generate, ठीक है, अब माली जी ऐसा चाहते हैं कि per day वो bill जो है, 10 bill, 20 bill निकलने के बाद, फिर वो दूसरे दीन, same one से चालो हो, तो क्या ऐसा हो सकता है, तो हो सकता ह कैसे होगा, यह समझते हैं, यहाँ पर chart of account पर चले जाएए, और chart of account पर जैसे ही जाते हैं, तो यह सारी चीज़े आपको दिखेंगी, यहाँ पर आपको एक option मिलेगा, voucher types, ठीक है, अगर आपको यह नहीं दिखता है, तो यह so inactive पर click किज़ेगा, तो दिखने लगेगा, तो sales पर चले जाएए, और यहाँ पर आईए, एंटरपेस कीजिए, नीचे आईए, यहाँ पर आईए, activate voucher type, फिर यहाँ पर आईए automatic, तो यहाँ आपको automatic ही रखना है, यहाँ पर जैसे ही आएंगे, तो use advanced configuration, यहाँ पर आपको y press कर देना है, जैसे ही आप y press करते हैं, तो यह window open होती है, ठीक है, starting number, अब यह starting number दिया हुआ है, तो starting हम कहां से करना चाहते हैं, तो हम हर बार एक से start करना चाहते हैं, ठीक है, और यहाँ पर हम मालीजे की 2, जैसे मालीजे 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, तो 10 जो है 2 digit का होता है, और 100 जो है 3 digit का होता है, 100 से कम भी करते हैं, त यह 1 April 2021 से लागू हो रहा है, ठीक है, आप अगर इसके पहले भी लेके जाना चाहते हैं, तो वो भी कर सकते हैं, ठीक है, एक बार मैं यहाँ पर बाहर आ करके financial year check कर लेता हूँ, ताकि सारी चीज़े असाने के साथ हो सके, तो यह 1 April से ही start है, पर 31 March 2022 तक यही financial year है हमारा, त यहाँ पर जबाएंगे, तो इसको yes कर दीज़ेगा, यानि कि advance configuration वाले option को yes कर दीज़े, शुरू कहाँ से करना चाहते हैं, वो बता दीज़े, पर number कितना लेंगे, तो यहाँ पर अगर आप 3 भी कर देते हैं, numerical part, यहाँ तो 2 कर दिया हमारे, 3 या 4 कुछ भी कर सकते हैं, अ यहाँ पर देखें, यहाँ पर देखें, अलग लग option दिया है, periodicity में, क्या दिया हुआ है, कि यह चीज़े daily आप change करेंगे, पतलब daily यह one से सुरू हो जाए, दूसरा है monthly यह one से सुरू हो, कभी भी one से सुरू ना हो, यह number चलता ही जाए, चलता ही जाए, इसका मतलब होता ह weekly यह सुरू हो, yearly सुरू हो, तो यह चाहते हैं, कि daily सुरू हो जाए, तो daily कर दिजेंगे, daily कर दिया, काम हो गया आपका, बाकी यह देखें, यहाँ पर prefix में, gst, oblique मैंने किया है, और आगे लिखा हुआ है, सुरसर, ठीक है, तो बाकी की चीज़ें ऐसे आप कर सकते हैं, यह यहाँ पर अपना नाम दे सकते हैं, यह जीएस्टी के जगा कुछ और देना चाहिए, तो वह भी दे सकते हैं, control A प्रेस कर देता हूँ, control A फिर प्रेस कर देता हूँ, और control A दोबर प्रेस करने बाहर आ जाता हूँ, वी प्रेस कर लेता हूँ, voucher entry पास करने के लिए, और आ जाते हैं, sales voucher में, जैसे ही sales voucher में आए, तो यहाँ पर देख सकते हैं, GST7, यहाँ पर देख सकते हैं, GST7 आ रहा है, आ रहा है न, बाकी की बिल पहले से निकल चुकी है, इसलिए GST7 यहाँ पर आ रहा है, पर अगर मैं यहाँ पर किसी, जैसे मैं यह cash ही कर देता है, त इसको एक्सेप्ट कराते हैं ठीक है अब इसका जब हम पास की है और और वो जो है न यहाँ पर देखें यह दिया हुआ है 7 ठीक है यह 7 है और यही entry हमने पास किया अब इसका जब bill हम निकालेंगे तो यहाँ पर एंटर पेस करते हैं P प्रेस करके और यहाँ पर एक पर और एंटर पेस करेंगे फिर I press करेंगे तो यह हमारा बिल आ जाएगा cash invoice से यह देख सकते हैं यहाँ पर 7 से आया हुआ है अभी 7 से क्यों आ रहा है वो आपकी बात समझ में आएगी देखिए यहाँ से बाहर आता हूँ यहाँ थोड़ा एक बड़ और इसके button प्रेस करता हूँ यह देखिए यहाँ पर यह one से हमने start किया था तो यह पहले ही मैंने one से start किया था देखिए तो यह one से start किया था तो यह इस तरीके से आ रहा था यहाँ पर one लिखा हुआ आ रहा था यह देखिए सूरा सर के ठीक पहले one लिखा हुआ आया है तो alt के साथ P प्रेस करता हूँ फिर से इसका देखिए print out कैसा दिखेगा आपको I प्रेस कर देता हूँ, तो यह देखिए, यह प्रेंट आउट कुछ ऐसा दिखेगा, यहाँ पर आपको जो bill number मिलेगा, यह one मिलेगा, ठीक है, अब अगर दुबारा मैं कोई चीज sell करता हूँ, यहाँ से बाहर आ जाते हैं, और वापिस आ करके यहाँ पर आनेक बाद यहाँ भी प्रेस कर लेता हूँ, और देखिए, यहाँ पर 8 आ रहा है, तो कोई भी यहाँ पर कैस्ट करिए, या कोई भी डेटर पार्टी ले ले लेते हैं, यह डेटर पार्टी है, हमारी पर दो बाटी प्रेस करते हैं, कौन वाली एंटरी थी, तो यहां से आप 8 ले सकते हैं, GST, Oblix, 8, सुरज़सर, यह वाली एंटरी हमारी थी, ठीक है, और यहां पर alt के साथ P प्रेस करके एंटर्पेस करेंगे, फिर एक बार और एंटर्पेस करेंगे, तो यह जो है, देखिए, यह यहां पर 8 वाला बिल जनरेट हुआ है, ठीक है, अब कहानी यह है, कि यह तो एक ही डेट पर मैं एंटरी पास करता चला जा रहा हूँ, अगर हम डेट चेंज कर दे तब क्या होगा, ठीक है, तो कि हमने एंटरी पास करते, देखते हैं, कहां से सुरू हो रहा है, ठीक है, तो यहां पर आगए, आप देखिए, यहां पर automatically GST, one सुरस सर लिखे आ रहा है कि नहीं, तो आप day change करेंगे, तो अपने यह चेंज बजाएगा, चाहिए, आप day change कीजिए, month change कीजिए, यह हमेसा once से start करेगा, ठीक है, अब देखिए, यहां पर एक तारीक की बात की है, मैंने, ठीक है, तो यहां पर अभी मैं क्या करता हूँ, cash कर देता हूँ, इसमें cash करते हैं, interface करते हैं, और interface करके, यहां पर अन्रजिस्टर्ट के बजाए, regular कर लेते हैं, उपर, यह यहां पर, यह कर दिया हमने, regular, ठीक है, regular करने के बाद, interface कीजिए, और यहां पर sales account कर दीजिए, और यहां पर keyboard कर देता हूँ, और फिर यहां पर एक ही item लेते हैं, यह ले लिए हमने, और interface करके, control एक कर दिया, ठी प्रेस कीजिए, इसका हमें print out देखना है, तो यहां से बाहर आईए, दो बाटी प्रेस कीजिए, यह देखिए, यह ही है, अब इसका print निकाले के लिए, और के साथ P प्रेस कीजिए, एक बार और interface कर दीजिए, और I button प्रेस कर दीजिए, बस काम हो गया आपका, यहां पर देखेंगे, तो यहां पर one लिखा हुआ आ रहा है, सूरज, सरके ठीक पहले, one लिखा हुआ है, ठीक है, तो यह बहुत आसारी के साथ आप कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, फिर बाहर आता हूँ, इस बार एक माई की बात की थी हमने, अब हम यहां पर F2 प्रेस क जो है, one से चाल हो भाई, यह देखिए, one से चाल हो रहा है, ठीक है, तो यह करना कैसे है आपको, बहुत आसानी से हो जाएगा, अगर वीडियो पसंद आया तो शेयर करें, thank you for watching this video